दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं बेस्ट लाप्टॉप अंडर ट्वेंडी थाउजन रूजन रूजन बेस्जार के अंदर जो बेस्ट लाप्टॉप है ये सेग्मेंट में रिली बहुत ज़ादा इंपोर्टेंट है लेकिन मैं बहुत मुझे अजीब सा लगा जब मैंने काफे सारे वीडियो देखें मैंने का मैं रिसर्च कर लेता हूँ ताकि अच्छे से अच्छे लाप्टॉप आपके लिए ढूण के ला सकूँ आप करेगा इंटरेनेट स्रफिंग भी करेंगे उसके लाप नमल गेमिंग भी करेंगे और उस पर सहुने पर सुखागा है क्योंकर स्लबीका अगर आपको ऋरिजिनल विंडव ! मिल जाती है Windows की regular update देखने को मिल जाएगी और antivirus का आपको support मिल जाएगा तो इस video के अंदर मैंने इसका खास ध्यान रखा कि जितने भी laptop मैं आपको बताने वाला हूँ सभी के अंदर आपको genuine window मिलेगी with lifetime warranty मतलए आपको उसको use करेंगी जब तक आप laptop यूज करने वाले आपको genuine window को support मिलने वाला है दूसरी चीज जो मैंने ध्यान में रखी है वो यह है कि अच्छे brands जी हाँ दोस्तों मैंने जो बड़े brands है उनका ध्यान रखाए क्योंकि हमेशा यह होता है कि कई लोग यह सोचते हैं लापटॉप का price कम है तो उसके अंदर quality कम हो जाएगी नहीं दोस्तो brand बड़ा होगा तो उसकी quality भी अच्छी configuration भी अच्छी होगी तो ऐसे मैं ढूंड के लाया हूँ मैं वो सभी laptop जो 20,000 की range में आएंगे और कमाल धमाल performance आपको देंगे बिना वक्दवाई वीडियो को फटाफट सार्ट करते हैं मेरा नाम है संदीप और चाल का नाम है टेक वानी सबसे पहले laptop की जो बात करता हूँ वो है Lenovo का V110 दोस्तों यह 19,800 रुपे के अंदर आपको मिल जाएगा और इसको आप 8GB तक बढ़ा सकते हैं साथ ही आपको मिलेगी 500GB की hard drive Windows 10 का home edition इसंदर आपको मिलने वाला है साथ ही आपको USB 3.1 का support भी मिलने वाला है हलाकि 3.0 का भी मिलने वाला है HDMI support भी इसंदर आपको मिल जाएगा बाकि LAN port, webcam वगरा, Bluetooth, Wi-Fi इस सब आपको मिलने वाला है 15.6 इंच की आपको HD anti-glare screen देखने को मिल जाएगी anti-glare screen से क्या होता है कि दोस्तों आपकी आँखो पर ज़्यादा असर नहीं पड़ता अगर आप ज़्यादे तो काम करते हैं 15.6 की जो screen है उसके इनतर नुमेरिक pad अलग से होता है giveaway मिल चुका है giveaway मतलए कि 5 gaming headphone इनको मिलते हैं बहुत-बहुत मुबारक बाद इन लोगों को और ये Instagram पर जाके मैंजे message कर सकते हैं अपने detail दे सकते हैं ताकि मैं gaming headphone इनको भेज सकूँ और जिन लोगों को नहीं मिला है वो try कर सकते हैं चैनल को subscribe कर सकते हैं अगले giveaway में क्योंकि अगला giveaway बहुत जल्दी आने वाला है तो subscribe करें चैनल को ताकि अगले giveaway में मैं for sure है कि आपको ज्यादा से ज्यादा giveaway अपकर में 5 करें थे करूँ इससे ज्यादा करूँ ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगो giveaway मिल सके आप दूसरे laptop की बात कर लेते हैं दूसरा laptop है Acer का Aspire 3NX GNVS 011 दोस्तों अगर laptop के model number आपको याद करने में थोड़ी सी भी दिक्कत हो रही है तो मैं उसके model number जो है वो नीचे detail में दे रहा हूँ description में आप click करके directly website पे redirect हो सकते हैं हाँ पर जाके आप अपना पूरा detail में laptop को चेक कर सकते हैं और परसंद आए तो उसको खरीद भी सकते हैं configuration की अगर बात करूँ तो इसंदर आपको AMD का E2 9000 processor देखने को मिलेगा जो कि 1.8 GHz की frequency पर चलता है और turbo boost करने पर 2.2 GHz की frequency तक जाता है 19,986 रुपे इसका आपको price देखने को मिलेगा इसंदर आपको भी pre-loaded Windows 10 का edition 64-bit का देखने को मिल जाएगा 64-bit का होने से फायदा ही हो जाता है दोस्तों की जो gaming होती है 64-bit की या फिर जो software होते हैं वो इसमें अराम से चल जाते हैं 4GB की संदर आपको DDR RAM देखने को मिल जाएगी जिसको 8GB आप 12GB तक आप बढ़ा सकते हैं तो fully upgradable है future में भी आप RAM बढ़ा के इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं एक TV की संदर आपको hardest देखने को मिलेगी जिसको आप 2 TV तक बढ़ा सकते हैं वही 15.6 की आपको HD स्क्रीन देखने को मिलेगी जिसकंदर नुमेरिक पैड अलग से देखने को मिल जाता है 2.1 kg का इसकंदर आपको weight देखने को मिलता है 5.5 घंटे का battery backup देखने को मिलेगा बाकि USB 3, USB 2, HDMI port, card reader वगएरा सबका support आपको देखने को मिलने वाला है Bluetooth, Wi-Fi, webcam वगएरा एक जो कौन है वो मैं आपको बता देता हूँ इसकंदर आपको DVD राइटर नहीं देखने को मिलेगा वो इसका कौन भी हो सकता है हाला कि आज की तारिक में इतने लोग DVD राइटर वगएरा CD राइटर इस्तमाल नहीं करते हैं तो अगर आपको ये laptop पसंद आता है performance काफी अच्छी सकने देखने हो मिलने वाली है Windows 10 भी जिन्वन मिलने वाला है brand भी काफी अच्छा है link मैं नीचे दे रहा हूँ आप description में आप उस पर जाके इसको देख सकते हैं तीसरे laptop पे बढ़ने से पहले अदर्वाइस बिल्कुल मत जाएगा क्योंकि हमेशा है सोचीगा कि कोई इंसान क्यों अपना laptop बेच रहा है तो उस laptop से परिशान है या फिर उस अंदर कोई कमी है इस वाइसे उस laptop को बेच रहा होगा दूसरे बात electronic items जो होते हैं वो पुराने होने के बाद कितने चलेंगे या out of warranty होने के बाद कितने चलेंगे यह तो खुद company भी नहीं बता सकती है अगर मेरे पास आज एक electronic मत बात करता हूँ अगर मेरे बल्ब भी है ना तो कौन सी बारी में fuse होने वाला है मुझे नहीं पता है तो ऐसे में electronic item पुरानी खरीद में से थोड़ा परेज कीजिएगा अगर जो मैंने बताया कि कैसे ले सकते हैं अगर warranty में है जैसे माले जे किसी ने अभी बिल्कुल नया लिया है और 18 मेने की warranty बची भी है और शायद उसको upgrade model चीए था अगर luckily आपको ऐसा कोई laptop मिलता तो आप उसके लिए जा सकते है otherwise मेरी advice यही रहीगी कि पुरान laptop के लिए मज जाएगा तो तीसरे laptop की बारे में बात स्टार्ट करते हैं तीसरे laptop की अगर बात करें तो वो है Acer का Aspire जो आपको 17,990 रुपे का मिल जाएगा इसके अगर आपको Intel का Dual Core Processor देखने को मिलने वाला है जो की 1.6 GHz की frequency पर चलता है और turbo boost करने पर 2.4 GHz की frequency पर चलेगा इसके अगर आपको 4 GB की RAM देखने को मिलने वाली है जिसका आप 8 GB तक बढ़ा सकते है वहीं 1 TB की hard drive देखने को मिलेगी जिसका आप 2 TB तक बढ़ा सकते है 15.6 इंच की full HD screen देखने को मिलने वाली है और 7 घंटे का battery backup देखने को मिलेगा और 7 घंटे का बैटरी बैकप देखने को मिलेगा और 7 आपको card reader वगरा Bluetooth 5i का support इसके देखने को मिलने वाला है वाला version ले लेंगे तो और भी ज्यादा अच्छा रहेगा चौथे laptop की तरफ बढ़ने से पहले एक advice मैं और देता हूँ दोस्तों आपको कई बारी जब आप online जब आप buy करते है न तो एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा गई बारी ब्रैंड तो अच्छा होता है लेकिन जो seller होता है वो seller के भी reviews आप जरूर ध्यान दिजाएगा seller के reviews कैसे हैं उसकी rating कैसी है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि brand बहुत अच्छा है laptop बहुत अच्छा है लेकिन seller बहुत बेकार है तो seller क्या करता है गई बारी उसको दुबारा पैक कर लिया या ठीक आइटम को नहीं दिया यह सीजे हमीशाद seller की भी reviews देख लिजेगा और Amazon की प्रफरेंस होते ना कुछ उसको अगर आप prefer करेंगी तो और भी जाथ अच्छी बात है क्योंकि Amazon की वो अच्छी reviews और rating वाले जो आपको कोई laptop की model के बारे में कोई भी दिक्कत हो तो नीचे description में चले जाएगा क्योंकि नाम इतने लंबे है कि खुद मुझे याद करने में दिक्कत हो जाती है तो मैं समझ सकता हूँ कि इतने छोटी सी मैंने फटा-फट बताते तो शायद आपको remember करने में दिक्कत हो जा तो यह काफी strong laptop है जिसके अंदर company ही 2 साल की warranty दे रही है तो वो अगर खुद इतनी trusted है कि 2 साल तक तो कुछ होने वाला नहीं है तो इसका मतलब for sure 3-4 साल तक तो कुछ नहीं होने वाला है तो मतलब आप college start करेंगे तो end तक इस laptop को बड़े अराम से चला पाएंगे अब बात कर लेता है इसकी main configuration के बारे में तो इसके अंदर आपको 2.16 GHz का Intel Pentium परशो से देखने को मिलने वाला है साथ या आपको 2 GB की DDR3 RAM देखने को मिलेगी जिसे आप 4 GB या 6 GB तक बढ़ा सकते हैं 500 GB की संदर आपको hard disk देखने को मिल जाएगी 15.6 इंच की संदर आपको HD display देखने वाला है Windows 8.1 का आपको support मिलेगा जो 64-bit पर चलती है साथ ही Wi-Fi, Bluetooth, card reader वगएरा, VGA port और HDMI का support आपको मिलने वाला है तो दोस्तों एक तरह से ये complete laptops हैं जिसके अंदर आपको Windows की बात करें या फिर integrated graphic card की बात करें या फिर आपको configuration की बात करें या screen size की बात करें ये सबी वीडियो आपको किसी तरीके से support कर पाया होगा इस चीज में कि आपको जो laptop चाहिए बिज़ार की range में शायद आपको मिल जाए इसी तरीकी की वीडियो मैं लेके आता रहता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like जरूर कीजिएगा चैनल को आप subscribe कर सकते हैं तो मिलता हूँ आपसे next वीडियो के अंदर